अब तक की सबसे शानदार और सबसे अच्छी भर्ती, योग्यता सिर्फ 10वीं पास और अच्छी खासी सरकारी सैलरी, परमानेंट भर्ती। और मैं बिल्कुल भी नहीं झिझकूंगा आप लोगों के लिए हाथ जोड़ने के लिए कि आप लोगों से हाथ जोड़ रहा हूं और आप इस भर्ती का फॉर्म जरूर फिल करें। और आज आपसे जरूर एक बात कहूंगा कि आप लोग आज जितने भी लोग देखें वो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, जितने भी लोग देखें, ये भी मैं आपसे हाथ जोड़कर ही कहूंगा। और अब चलते हैं जानकारी की तरफ। नमस्कार, मैं गौरव शर्मा और आप लोग देख रहे हो advise&education. बहुत ही शानदार भर्ती है भाई साहब, बहुत ही शानदार, फीस भी बिल्कुल जीरो ही समझो। तो सबसे पहले आपको मैं पोस्ट की जानकारी देता हूं वन बाई वन। सबसे पहली है आपकी फॉरेस्टगार्ड, इसके बारे में जान लीजिए। टेंथ क्लास आपको पास होना चाहिए। दूसरे नंबर पे आपको 18 से 32 साल का होना चाहिए, प्लस में एससी एसटी की 5 साल और ओबीसी की 3 साल की। आप लोगों के दिमाग में एक सवाल चल रहा है, सर ये ऑल इंडिया भर्ती है? बता दूं, ऑल इंडिया भर्ती है, मेल और फीमेल के लिए। ऐसा नहीं है कि फॉरेस्टगार्ड की ही बहुत सारी पोस्ट निकली है, तभी तो मैं आपसे कह रहा हूं कि आप इस जानकारी को अंत तक देखिए, अंत तक बने रहिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए आप सभी। अप्लाई है 19/8/2024 से स्टार्ट हो चुकी है और लास्ट डेट, लास्ट डेट है इसकी 9/9/2024। फॉर्म आपके ऑनलाइन है भैया, सरकारी परमानेंट भर्ती। इसमें सैलरी बता दूं 21,700 से लेकर 69,100। फॉरेस्टगार्ड की इन हैंड सैलरी आपको मिलेगी 38,000 से लेकर लगभग लगभग 42,000 के आसपास। इन हैंड सैलरी है, इन हैंड। फिजिकल देख लीजिए मेल का, इसमें मेल और मेल की अगर मैं बात करूं तो मेल एससी एसटी या अदर कास्ट में आते हैं जो, उनकी है भैया एक सौ बावन। और अब बात करते हैं फीमेल की। फीमेल में जो जनरल है उनकी जो हाइट है वो है आपकी 150 और अदर जो कास्ट है उनमें चाहिए फीमेल की हाइट 143। क्लियर है भाई पॉइंट। इसके बाद अब बात करते हैं आपकी चेस्ट की। देखो इसमें चेस्ट भी मांगी गई है लड़कियों की भी, हालांकि मांगते नहीं है। चेस्ट में मेल के बारे में बात करता हूं पहले। मेल, मेल की चेस्ट चाहिए इसमें 79 और अदर कास्ट की चाहिए 84। अब बात करते हैं फीमेल की चेस्ट की। फीमेल में इसमें मांगा गया है 74 और अदर में मांगा गया है 79। इस तरीके का प्रोसीजर है इसमें, देखिए। अब बात करते हैं रनिंग की, यानी कि आपको सिंपल वॉकिंग है, इसमें कुछ ज्यादा नहीं है। और सिंपल वॉक देखिए आप 25 किलोमीटर, मेल, ठीक है भैया, 25 किलोमीटर मेल चार घंटे में। उसके बाद 14 किलोमीटर फीमेल, वो ये सेम एज इट इज चार घंटे में। तो ये है अभी तक की फॉरेस्ट गार्ड की। मैं आपको बता दूं, आप सोच रहे हो सर कि इसमें टोटल पोस्ट बताइए, इसमें बहुत सारी पोस्ट हैं, इसकी नहीं बहुत सारी भर्तियों की। अब उनके बारे में जान लेते हैं जरा। अब बात करते हैं फायरमैन की। इसका जो पोस्ट कोड है आपका वो है छत्तीस ऑब्लिक चौबीस, ठीक है भाई। अब बात करते हैं इसमें एज की, 18 से 32 साल। एस सी एस टी की जो छूट है वो तो आपको पता ही है, ओबीसी की 3 साल का ही होता है वो तो। आपकी सैलरी की जो सबसे ज्यादा जरूरी है, देखो फायरमैन के लिए सैलरी, इसमें आपकी योग्यता रह गई, आपको बस मात्र टेंथ क्लास पास होना चाहिए, ना कोई आपके पास आईटीआई कुछ भी नहीं होना चाहिए ड्रामा, सिर्फ ये चीजें हैं, आप इस भर्ती का फॉर्म फिल कर सकते हो। फिर दोबारा बता रहा हूं, बहुत ही आसान जॉब है, शानदार भर्ती है। ये फायरमैन की सैलरी इक्कीस हजार सात सौ से लेकर उनहत्तर हजार है भैया, उनहत्तर हजार सौ। और जो मैंने सैलरी इसमें गलत लिखी थी उसके लिए मैं माफी चाहूंगा आपसे हाथ जोड़कर, गलती सबसे हो जाती है। वो लैब अटेंडेंट की थी। अब मैं आपको ले चलता हूं लैब अटेंडेंट पे। लैब अटेंडेंट, और इस लैब अटेंडेंट के बारे में बात करूं तो एज 18 से 35 साल है, सबको पता है। एस सी एस टी 5 साल और ओबीसी 3 साल की छूट है भैया। टेंथ क्लास आपको इसके लिए पास होना चाहिए। सैलरी बता दूं इसकी, जो मैंने पहले लिखी थी वो ये लैब अटेंडेंट की 19,900 से लेकर तिरसठ हजार दो सौ। इसमें बेसिक पे ज्यादा था इसीलिए मैं गलती से बता गया। अब इसमें बेसिक पे है जो आपका वो थोड़ा कम है, तो इसमें जो सैलरी रहेगी आपकी लगभग लगभग चालीस हजार के आसपास इन हैंड रहने वाली है। एक आध दो हजार ऊपर ही होंगे, नीचे नहीं होंगे। ये तो रही लैब अटेंडेंट की। अब फिर दोबारा से सिर्फ आपको टेंथ पास होना चाहिए, ना कोई आईटीआई, ना कोई मेडिकल का डिप्लोमा, टर्म सिस्टम कुछ भी नहीं चाहिए इसमें। तो दे रहा हूं ना मैं आपको सही जानकारी, बस आप तभी मैं आपसे कह रहा हूं कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, जितने भी लोग देखें। बस मैं तो ये चाहता हूं कि आप जरूर फॉर्म डालें लैब अटेंडेंट। और इस भर्ती का जो पोस्ट कोड है वो है आपका उनतालीस चौबीस, उनतालीस चौबीस। अब इसके बाद मैं ले चलता हूं आपको एमटीएस पर। एमटीएस में बहुत सारे पद हैं, जैसे कि एमटीएस चौकीदार, स्वीपर और आपका चपरासी और खाना बनाने वाला, इस तरीके की बहुत सारी पोस्ट हैं। तो आप लोगों के लिए इसमें क्लास टेंथ पास होना चाहिए, एज इसमें जो आपकी एज है 18 से 35 साल, जैसा कि आप सभी को पता है एससी एसटी के लिए 5 साल और ओबीसी के लिए 3 साल की छूट है। इसमें जो आपकी सैलरी रहने वाली है, सैलरी भाई साहब पूछो मत, बहुत बेहतरीन सैलरी है, 18,000 से लेकर 56,900 तक। और इन हैंड आपको जो मिलेंगे वो मिलेंगे 26,000 से लेकर 28,000 तक। ये नीचे नहीं है, 28,000 के ऊपर ही पाएंगे, क्योंकि सरकारी परमानेंट भर्ती है। अब इस एमटीएस में टेंथ में कुछ पोस्टों में आपको आईटीआई होना चाहिए, कुछ पोस्टों में, सब में नहीं, कुछ पोस्टों में। अब बात करते हैं जो सबसे अच्छी भर्ती है इसमें, हालांकि सबसे अच्छी तो मैं आपको बता चुका हूं, फिर भी लेडी पुलिस, लेडी पुलिस में कांस्टेबल, इसमें आपको टेंथ पास होना चाहिए, एज 18 से लेकर 22 साल होनी चाहिए, एससी एसटी के बारे में आपको पता ही है 5 साल और ओबीसी के बारे में आपको पता ही है 3 साल। सैलरी, सैलरी है आपकी 21,700 से लेकर 69,100। अब जो आपको इन हैंड सैलरी मिलेगी इसमें, वो मिलेगी आपको 39,000 से लेकर 42,000। फिर दोबारा बता दूं, 42,000 से ऊपर ही पाएगी, एक आध हजार का फर्क पड़ेगा बस। यह है लेडी पुलिस कांस्टेबल। इसमें जो पोस्ट है, इसमें जो फिजिकल है, उसके बारे में भी मैं आपसे बात करूंगा। बस आप, तभी तो मैं आपसे कहता हूं मेरे साथ संपूर्ण जानकारी लीजिए, और मुझे कोई झिझक नहीं है आप लोगों के सामने हाथ जोड़ने की कि आप लोग इस भर्ती का फॉर्म जरूर फिल करें। इसके बाद मेल कांस्टेबल, इसमें भी वही है सेम, क्लास टेंथ होनी चाहिए आपके पास, एज आपकी 18 से 22 ही है, जो इसकी है सेम ही है। तो मैं इसके बारे में बात ही क्या करूं अब आपसे। अब बात करते हैं इसमें जो आपका पेपर होगा। अगर सबसे आसान कोई जॉब है और सबसे शानदार अगर कोई भर्ती है तो ये है। आपका जो एग्जाम है इसमें वो है आपका, देखिए जी ए जनरल अवेयरनेस 50 नंबर की आएगी आपकी, जनरल इंटेलिजेंस प्लस में रीजनिंग 25 25 हो गए आपके टोटल 50, मैथ 50, इंग्लिश 50, टोटल हो गए आपके 200, 200 मार्क्स, 200 क्वेश्चन 200 मार्क्स। इसमें 2 घंटे का आपको टाइम मिलेगा पेपर के लिए। कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है इसमें, कोई भी आपके नंबर नहीं कटेंगे। मैं आपको बता दूं बुक्स, जनरल अवेयरनेस, जनरल अवेयरनेस के लिए आपके पास लूसेंट की बुक, सबसे पहले लूसेंट खरीदो क्योंकि वही क्वेश्चन होते हैं घुमा कर दिए जाते हैं। और एक किरण पब्लिकेशन की बुक ले लीजिए, कितनी हो गई? दो। जी ए क्लियर। जनरल इंटेलिजेंस भी आपकी लूसेंट की से ही क्लियर हो जाएगी। रीजनिंग और मैथ की, इसके लिए आप किसी अच्छे यूट्यूब चैनल से वीडियो देख लीजिए, प्रैक्टिस का है ये तो सारा सिस्टम, प्रैक्टिस हो जाएगा रीजनिंग और मैथ। अब बात करते हैं इंग्लिश की। इंग्लिश में आएंगे आपके कंप्रीहेंशन, तो आपको कम, आपके सामने कंप्रीहेंशन होगा, उसके क्वेश्चन आंसर ऑप्शन में होंगे, वो आप कर दोगे। अगर फिर भी आपको प्रैक्टिस नहीं आती इसको, इनको करने की, तो आप अच्छे यूट्यूब चैनल को देख लीजिए, कंप्रीहेंशन डाल देना यूट्यूब पर, अपने आप आ जाएंगे बहुत सारे वीडियोस, जो आपको अच्छा लगे उससे आप प्रैक्टिस कर सकते हो। तो ये है इसको क्लियर करने का। और आपको बता दूं जो आपका लेवल रहेगा वो टेंथ रहेगा, बस टेंथ से एक क्वेश्चन ऊपर नहीं आएगा। सरकारी परमानेंट भर्ती है, फिर दोबारा बता दूं। और आप सभी को बता दूं कि इस भर्ती का एग्जाम कब होगा। इस भर्ती का जो एग्जाम होगा वो होगा आपका दस ग्यारह दो हजार चौबीस को। आपको इस भर्ती का फॉर्म जरूर फिल करना चाहिए। मेरी जिंदगी की सबसे शानदार और सबसे अच्छी भर्ती है, और प्लीज फॉर्म जरूर भरें, हाथ जोड़ रहा हूं आप सभी के। फीस आप सभी को पता है एक सौ पचास से लेकर दो सौ रुपए फीस है। तो कितनी फीस हुई? बिल्कुल ना के बराबर हुई। तो आप लोग जरूर मेरे द्वारा बताए गए इन कामों को जरूर करें। आपको यह भी जानकारी होनी चाहिए कि यह भर्ती निकली कहां है। यह भर्ती निकली है आपकी अरुणाचल प्रदेश में। मैं लिख देता हूं, अरुणाचल प्रदेश की भर्ती है ये। रुको अभी मैं आपको बताता हूं कैसे। ऑल इंडिया भर्ती है, जैसा कि आप पहले देख चुके हो, और रहना खाना पीना सब कुछ आपको मिलेगा, सैलरी आपकी सेफ बच जाएगी। तो क्यों ना हम ऐसी जॉब करें, सारा कुछ फ्री है, आप ऐसे समझो मोटे मोटे शब्दों में। और इससे शानदार भर्ती कोई नहीं हो सकती। फॉर्म आपके ऑनलाइन है। अब रही नोटिफिकेशन की बात कि सर इसका नोटिफिकेशन, इसका फिजिकल भी है, तो सारा कुछ आपको नोटिफिकेशन में मिल जाएगा जिन जिन पोस्टों का फिजिकल है। रिटर्न के बारे में मैंने आपको बता दिया। आप at the rate A D V I S C forty four इस टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन तो आप कर लोगे, और आपसे एक निवेदन करूंगा, जितने भी लोग आप इस शानदार भर्ती की जानकारी को देख रहे हो, आप प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। बिना चैनल को सब्सक्राइब किए ना जाएं। आप सभी को पता है मेरे बारे में कि मैं आप लोगों के लिए कितना तत्पर हूं नौकरी दिलाने के लिए, आपको नौकरी की जानकारी देने के लिए। बस आपका एक काम बनता है छोटा सा, कि चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना। मैं क्यों कह रहा हूं आपसे, क्योंकि मुझे आपकी तरफ से मोटिवेशन मिलता है और फिर हम आप लोगों के लिए और ज्यादा मेहनत करते हैं, जैसा कि आप देख चुके हो। और आप हाथ जोड़कर निवेदन करूंगा, एक बार आप प्लीज इस भर्ती का फॉर्म जरूर फिल करें और कमेंट में मुझे बताएं कि सर हमने फिल कर दिया है, ऑनलाइन फॉर्म है।
इससे अलग आप इस वीडियो को अपने व्हाट्सएप ग्रुप पर जरूर शेयर करें और अभी भी किसी का कोई डाउट बचता है तो मेरे पास कमेंट जरूर करें। मैं आप सभी के लिए तत्पर हूं। बस आप लोग अपने प्यार को मेरे ऊपर बनाए रखें और चैनल को सब्सक्राइब करे बिना ना जाएं। जितने भी लोग आप देख रहे हो, बस मैं आप लोगों से यही चाहता हूं। बाकी छोटी मोटी कोई बात रहेगी नोटिफिकेशन में आप पढ़ लेना और फॉर्म जरूर फिल करना। आप सभी को पता है नौकरी मेरे घर में नहीं आपके घर में आएगी। नमस्कार।